पाठ नौ, कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य की क्रिया से जाना जाए, उसे कारक कहते हैं। कारक को प्रकट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, उन्हें कारक की विभक्तियाँ या परसर्ग कहते हैं। पर का अर्थ है बाद। कारक चिन्ह संज्ञा या सर्वनाम के बाद लगते हैं। जैसे, राजू ने खीर खाई, शिक्षक बालकों को पढ़ा रहे हैं। मोहन गेंद से खेल रहा है। पिताजी बच्चों के लिए खिलौने लाए। इन वाक्यों में आए ने, को, से के लिए तथा पर परसर्ग संज्ञा तथा क्रिया के संबंध को प्रकट कर रहे हैं। यदि हम वाक्यों से इन कारक चिन्हों को हटाकर पढ़ें तो हमें वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा तथा क्रिया शब्द आपस में समझ नहीं आएँगे और वाक्यों का अर्थ स्पष्ट नहीं होगा। कारक के भेद काइंड्स ऑफ़ केस कारक, विभक्ति चिन्ह यानी परसर्ग, लक्षण, कर्ता, ने कभी कभी कोई चिन्ह नहीं, क्रिया करने वाला, कर्म कारक, को कभी कभी कोई चिन्ह नहीं, जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े। करण कारक, से, के द्वारा, जिस साधन से क्रिया हो। संप्रदान कारक, को, के लिए, जिसके लिए क्रिया की जाए। अपादान कारक, से पृथकता का भाव, जहाँ पृथक होने का भाव हो। संबंध कारक, का की के, रा री रे, जिससे संज्ञा का अन्य पदों से संबंध ज्ञात हो। अधिकरण कारक, में, पर, क्रिया होने का आधार या स्थान। संबोधन कारक, हे, अरे, जिससे संबोधित किया जाए। कर्ता कारक, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया करने वाले का पता चलता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे, बिल्ली ने दूध पिया, कृष्ण ने बांसुरी बजाई। इन वाक्यों में बिल्ली और कृष्ण कर्ता हैं। इनके साथ कर्ता कारक का परसर्ग ने लगा है। अनेक स्थानों पर ने का प्रयोग नहीं होता, अन्य परसर्गों का प्रयोग होता है। जैसे, कर्ता कारक को विभक्ति के साथ, जैसे, मोहन को स्कूल जाना है, बच्चों को बड़ों का आदर करना चाहिए। असमर्थता का भाव प्रकट करने के लिए कर्ता कारक के लिए से परसर्ग का प्रयोग, जैसे मीता से चला नहीं गया, कर्ता मीता, दादी जी से उठा नहीं गया, कर्ता दादी जी। कर्मवाच्य तथा भाववाच्य में कर्ता के साथ से, द्वारा, के द्वारा का प्रयोग होता है, जैसे छात्राओं द्वारा चित्र बनाया गया, कर्ता छात्राएँ, बच्चे द्वारा दूध पिया गया, कर्ता बच्चा।
ने का प्रयोग वर्तमान और भविष्यत काल की क्रिया होने पर नहीं होता है। भूतकाल में भी सकर्मक क्रिया होने पर ही ने का प्रयोग होता है, जैसे रीमा पढ़ रही है। वर्तमान काल, शर्मा जी फ़ोन करेंगे। भविष्यत काल, बच्चा बहुत रोया। भूतकाल, अकर्मक क्रिया। जीवन ने पान खाया। भूतकाल, सकर्मक क्रिया। कर्म कारक। वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम पद पर क्रिया के कार्य का फल पड़ता है, वह कर्म कारक होता है। कर्म कारक की विभक्ति को है, जैसे शिक्षिका ने माही को टॉफी खिलाई। इस वाक्य में खिलाई क्रियापद के कार्य का फल माही पर पड़ता है, इसलिए माही कर्म कारक है। किसी वाक्य में कर्म कारक के लिए को परसर्ग का प्रयोग नहीं होता, जैसे रश्मि ने पत्र लिखा। इस वाक्य में लिखा क्रिया के कार्य का फल पत्र पर पड़ रहा है, अतः पत्र कर्म कारक है। इससे स्पष्ट है कि को विभक्ति के बिना भी कर्म कारक का प्रयोग हो सकता है। कहीं-कहीं दो कर्म भी प्रयुक्त होते हैं। ऐसी स्थिति में एक कर्म मुख्य होता है और दूसरा गौण होता है। गौण कर्म व्यक्तिबोधक होता है, जैसे मैंने माताजी को पत्र लिखा। इस वाक्य में पिताजी और पत्र दोनों कर्म कारक हैं। पिताजी गौण कर्म हैं और पत्र मुख्य कर्म है। करण कारक। क्रिया को करने में कर्ता जिस साधन की सहायता लेता है वह करण कारक होता है। करण कारक की विभक्ति से या द्वारा है। जैसे हथौड़े से पत्थर को तोड़ो, कलम से लिखो। उपर्युक्त वाक्यों में मोटे अक्षरों में छपे शब्द करण कारक हैं। कहीं कहीं से के स्थान पर के द्वारा का भी प्रयोग होता है। जैसे फ़ोन के द्वारा संदेश भेज देंगे, रेल द्वारा सामान भेज दिया है। संप्रदान कारक। जिसके लिए कोई कार्य किया जाए या जिसे कुछ दिया जाए वह पद संप्रदान कारक में होता है। जैसे दीदी मेरे लिए रानी गुड़िया लाई, महिला ने गरीब को भोजन दिया। इन वाक्यों में रानी के लिए और गरीब को दोनों पद संप्रदान कारक के हैं। संप्रदान कारक में के लिए अथवा को परसर्ग का प्रयोग होता है। कर्म कारक और संप्रदान कारक में अंतर। कर्म कारक और संप्रदान कारक का परसर्ग को है, इसलिए इनकी पहचान और प्रयोग में भूल हो जाती है। इनमें अंतर होता है। कर्म कारक में क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है और कर्म के साथ को आता है। संप्रदान कारक में कर्ता जिसे कुछ देता है उस शब्द के साथ को आता है। उदाहरण, शिक्षक छात्रों को पाठ पढ़ाते हैं, कर्म कारक छात्र को। शिक्षक छात्रों को पठन सामग्री देते हैं, संप्रदान कारक छात्र को।
अपादान कारक। जिस पद से अलग होने का भाव प्रकट हो, वह पद अपादान कारक होता है। जैसे, बालक स्कूल से जा रहे हैं, पेड़ से पत्ते झड़ गए। यहाँ स्कूल से और पेड़ से अपादान कारक हैं। अपादान कारक का परसर्ग से है। जिन पदों से घृणा, द्वेष, ईर्ष्या, भय आदि के भाव प्रकट होते हैं, वे भी अपादान कारक होते हैं। जैसे, वह सभी से प्रेम करता है, हमें किसी से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। संबंध कारक। किसी वाक्य में आए संज्ञा या सर्वनाम शब्द का संबंध दूसरे संज्ञा या सर्वनाम शब्द से प्रकट करने वाले पद संबंध कारक कहलाते हैं। जैसे, यह उसकी साइकिल है, तुम्हारा घर बहुत बड़ा है। इन वाक्यों में उसकी तथा तुम्हारा शब्द संबंध कारक के उदाहरण हैं, क्योंकि इनका संबंध क्रमशः साइकिल तथा घर से है। संबंध कारक की विभक्तियाँ का, के, की, ना, ने, नी, रा, रे, री हैं। अधिकरण कारक। जिस पद से क्रिया के आधार का बोध होता है, वह पद अधिकरण कारक होता है। जैसे, तोता डाल पर बैठा है, आकाश में पक्षी उड़ रहे हैं। इन वाक्यों में डाल पर और आकाश में उन स्थानों को सूचित करते हैं जहाँ क्रिया का कर्म या कार्य हो रहा है। अतः ये दोनों अधिकरण कारक के उदाहरण हैं। में और पर अधिकरण कारक के परसर्ग हैं। संबोधन कारक। शब्द के जिस रूप से किसी को पुकारा जाए वह संबोधन कारक होता है। जैसे, ओ लड़के, जरा सुन लो। हे राम, यह क्या हो गया? इन वाक्यों में ओ लड़के, हे राम संबोधन के रूप हैं। संबोधन कारक में अन्य कारकों की अपेक्षा विशेष बात यह है कि इसमें संज्ञा शब्दों के पूर्व कभी-कभी अव्यय शब्दों का प्रयोग होता है, जैसे अरे, हे, अजी, ओ आदि। कभी-कभी बिना अव्यय शब्दों के भी संबोधन कारक होता है, जैसे अरे निधि कहाँ चली गई, अरे राज पानी तो पिला दे। संबोधन कारक में संज्ञा शब्दों के बाद संबोधन चिन्ह भी लगाया जाता है। आओ दोहराएँ। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ प्रकट होता है, उसे कारक कहते हैं। कारकों के आठ भेद माने गए हैं।